नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे चैनल examatic study पर, जो कि सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो अभी अभी आपका RRB NTPC का दूसरी शिफ्ट का पेपर हुआ है। बड़ा ही आसान ये पेपर आ गया, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी आसान पेपर आ गया। आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि दोस्तों अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। जो भी मैं जीके के, गणित के, रीजनिंग के और जनरल इंटेलिजेंस के सवाल लेकर आया हूँ, सभी को मैं ट्रिक से कराऊंगा। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, आपके कम से कम 11 से 12 सवाल आपके अगले पेपर में यहाँ से रिपीट, यहाँ से रिपीट करने वाले हैं। तो गाइस जल्दी से देख लेते हैं, सभी सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं, फटाफट एक एक सवालों को देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, 2021 में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे ये लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते गाइस पहला सवाल क्या पूछा गया। पहला सवाल आपके सामने काफ़ी बेहतरीन ये सवाल था, दक्षिण मध्य साउथ सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? ये आपका है सिकंदराबाद में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी काफ़ी बेहतरीन पूछा गया, rating agency India rating and research द्वारा नवीनतम अनुमान के अनुसार 2020-21 के लिए भारत की अनुमानित जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहेगी? तो गाइज ये रहेगी आपका 7.8%। यही सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी बेहतरीन पूछा गया, इंडियन रेलवे का स्लोगन क्या है? तो गाइज इंडियन रेलवे का स्लोगन है life line of India, sorry life line of nation. देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी काफ़ी बेहतरीन पूछा गया, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको बोला जाता है? तो गाइज ये बोला जाता है सीपीयू को। सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं गाइज अगला सवाल क्या पूछा गया। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी पूछा गया, सत-, सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किसका रहा? तो गाइज ये रहा राजा राम मोहन रॉय का। राजा राम मोहन रॉय इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों आपको 2 से 3 सेकंड लगेगी, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देंगे और मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे गाइज। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों उम्मीद करता हूँ लाइक कर दिया होगा और आपने सब्सक्राइब भी कर दिया होगा सभी प्यारे बच्चों ने। मुस्लिम लीग कांग्रेस समझौता यानी लखनऊ पैक्ट कब हुआ था? ये हुआ था 1916 में, 1916। इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल।
कौन से महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो गाइस इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, ज्वालामुखी से निकलने वाले ठोस चट्टानों के टुकड़ों को क्या कहा जाता है? तो गाइस इनको कहा जाता है पायरोक्लोटस। पायरोक्लोटस इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। तो दोस्तों एक सवाल ये भी पूछा गया, अंगूर का रस यानी ग्लूकोज, अंगूर के जो रस होता है दोस्तों, अंगूर के रस को क्या बोला जाता है? ग्लूकोज। तो दोस्तों इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, केमिकल नेम क्या होता है? C six H twelve O six. इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल, श्वसन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो गाइस ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों रीजनिंग मैथ के सवालों को ट्रिक से कराऊंगा, थोड़ा धैर्य बनाकर वीडियो को देखेंगे। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो। एक सवाल ये भी पूछा गया, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ पर होता है? तो गाइज ये आपका होता है यकृत में। यकृत इस सवाल का राइट आंसर चल जाएगा, यानी लीवर। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, जो आपका पहले मालदीव में होने वाला था कौन सा, इंडियन ओशियन आइलैंड गेम 2023 में, ये आप कहाँ पर होंगे? ये होंगे मेडागास्कर में। ये आपको याद रखना है, पहले यहाँ पर होने वाले थे लेकिन अब होंगे यहाँ पर, ठीक है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, जो अभी आपके ब्रिक्स गेम होंगे 2021 में, ये कौन सा देश करवाएगा? ये करवाएगा अपना प्यारा भारत, इंडिया। इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, डीजी बॉक्स भारत का स्वामित्व वाला क्लाउड स्टोरेज एक प्लेटफॉर्म है, ये किस इकाई ने इसको लॉन्च किया है? तो गाइज ये क्या है, नीति आयोग ने। जो बच्चा डी ऑप्शन मार के आ गया उनका राइट आंसर हो गया। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे, डी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते गाइज, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय रेलवे की स्थापना कब हुई थी? तो गाइज ये हुई थी आपका 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। अठारह सौ तिरपन में ही सबसे पहले भारत में रेल चली थी। कहाँ से कहाँ तक? मुंबई से लेकर थाने तक। ये भी आपको याद रखना है। देख लेते गाइज अगला सवाल। तो दोस्तों ये सवाल आपका, वैसे मैं इसका राइट आंसर आपको बता देता हूँ।
एक सवाल ये भी पूछा गया, इसको आप ट्राई करना, इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। जो बच्चा ए ऑप्शन मार के आया उनका राइट आंसर हो गया। अगला सवाल मैं आपको करा देता हूँ बेहतरीन तरीके से। ये सवाल आपका पूछा गया, ये आपका सीरीज का सवाल था, इसमें पूछा था यहाँ पर क्या आएगा। लॉजिक लगाते हैं, ए का कोड क्या होता है बी सी डी में एक, ए का कोड एक, बी का कोड दो, सी का कोड तीन, ई का कोड पाँच, एच का कोड आठ। ठीक है गाइस, अब देखो इनमें लॉजिक क्या लगेगा। पहली दो संख्या को जोड़कर हमें तीसरी मिल रही है, दूसरी तीसरी को दो जोड़कर चौथी मिल रही है, तीसरी चौथी को जोड़कर पांचवी। इस बात से क्या पता चला गाइस, देखो जब आप इन दोनों को जोड़ोगे तो अगले वाली मिलेगी क्या, आठ और पाँच कितने होते हैं तेरह। तेरह किसका कोड होता है गाइस, एम का। तो एम इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। जो बच्चा बी ऑप्शन मार के आ गया इनका करेक्ट आंसर हो गया। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे, बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है गाइस, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, देखो इसमें करना क्या था, इसका अनुपात ये है, इसका अनुपात हमसे पूछा है। तो गाइस इसमें जो भी आपका लॉजिक लगेगा मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। तो गाइस करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखो जब आप इस वाली संख्या को उठाओगे, इनमें से एक एक संख्या को उठाओगे, नौ को उठाओगे, नौ में गुणा करेंगे, ये वाली चीज़ों की गुणा होगी और इन चीज़ों को घटाना है। देखो नौ में जब आप एक की गुणा करोगे तो क्या आएगा, नौ आएगा। नौ में से घटाएंगे क्या, चार। तो गाइस ये हमें पाँच मिल जाएगा। अब अगली वाली संख्या उठाएंगे चार, चार में दो की गुणा होगी तो आएगा आठ, आठ में से घटाएंगे किसको, तीन को, तीन यहाँ पर घटाएंगे तो आएगा पाँच। तो गाइस दो, दो, दो लगातार संख्या तो हमें मिल चुकी। अब आगे देखते हैं, दो को उठाएंगे यहाँ से, दो में गुणा करेंगे तीन की, तो दो तीन छः होता है, छः में से कितना घटाएंगे दो, छः में से कितना घटाएंगे दो, यानी ये आ जाएगा चार। अब अगला वाला देखो, छः उठाएंगे यहाँ से, छः में गुणा करेंगे चार की, तो यहाँ ये वाली गुणा करेंगे तो आएगा चौबीस, चौबीस में से कितना घटाएंगे, एक घटाएंगे, यानी ये आ जाएगा आपका तेईस। तो गाइस कोड हमारा क्या बना, देखो एक एक संख्या को यहां से उठाओ, ये वाला हमारा कोड बन गया। क्या कोड बना, पचपन चार सौ तेईस, ये हमारा कोड बन गया। अब देखो ये आंसर हमारा निकल के आ गया, यानी यही लॉजिक अब हम, अगर हमने यहां पर लगा दिया तो हमारा राइट आंसर निकल आएगा। तो गाइस यही लॉजिक हम यहाँ पर लगाकर देखते हैं, मिटाकर, इसको मैं मिटा देता हूँ, मतलब हमें ये पता चल गया लॉजिक यही वाला लगेगा जो हमने अभी लगाया है। तो गाइस मैं इसको मिटा देता हूँ। अब देखो ध्यान से, अब इसको ध्यान से देखो, अब इस वाले की बारी है, पाँच गुणा में क्या करेंगे, पहले गुणा करेंगे एक से, पाँच एकम पाँच, घटाएंगे किसको, चार को, तो गाइज एक हमें मिल जाएगा। चलो ठीक है, अब अगल, अगली वाली संख्या उठाओ, क्या उठाओगे अगली वाली संख्या, अगले वाली संख्या उठाओगे चार, चार में कितने की गुणा करोगे, दो की, तो गाइस दो की गुणा करने के बाद में आएगा आठ, आठ में से कितना घटाओगे, तीन घटाओगे, जैसे हमने पहले घटाया था, यह आएगा पाँच। अगली वाली क्या उठाओगे, तीन उठाओगे, तीन में कितने की गुणा करोगे, तीन की गुणा करोगे, तो ये आएगा नौ, नौ में से कितना घटाएंगे, नौ में से घटाएंगे आप दोस्तों दो, तो दो घटाने के बाद में आएगा आपका सात। ठीक है गाइस, अब आखिरी संख्या बची हमारी सात, सात में गुणा करेंगे चार की और घटाएंगे, सात चौक होते हैं अट्ठाईस, अट्ठाईस में से घटाएंगे क्या, एक, तो एक घटाने के बाद में आएगा सत्ताईस। तो गाइस जो इससे कोड बनेगा हमारा वही राइट आंसर हो जाएगा। तो कोड क्या बन रहा है इससे, एक सौ सत्तावन और सत्ताईस, एक सौ सत्तावन और सत्ताईस, देख रहे हैं ऑप्शन में है, यस, जो बच्चा ए ऑप्शन मार के आ गया इनका राइट आंसर हो गया। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। तो गाइज हमें कोड बनाना था, यही राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है गाइज, अगर आप हमारे चैनल पर ऐसे ही पढ़ाई करना चाहते हो, वीडियो को लाइक कर दे तुरंत और सब्सक्राइब करना ना भूले, तुरंत कर लेंगे अभी, यही आपका राइट आंसर आ जाएगा ए ऑप्शन। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो गाइज एक सवाल ये भी पूछा गया, देखो इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, दो, इन दोनों के बीच का अंतर चार, इन दोनों के बीच का अंतर छः, इन दोनों के बीच का अंतर आठ, इन दोनों के बीच का अंतर दस, इन दोनों के बीच का अंतर बारह, यानी दो चार छः आठ दस बारह, अगले का अंतर कितना होगा, चौदह। तो चौदह अब क्या करेंगे, बयालीस में चौदह जोड़ देंगे। जब आप बयालीस में चौदह जोड़ोगे तो यह आएगा छप्पन। तो गाइस जो बच्चा ए ऑप्शन मार के आ गया उनका राइट आंसर हो गया। आप लोग इस तरीके से सवाल कर सकते थे, ए ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं गाइस और भी जानकारी ले लेते हैं। तो गाइस जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए। अगर आप दो हज़ार इक्कीस में एक नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले आने वाले पेपर के लिए आपको best of luck. Thank you so much.